पितृदोष बहुत बड़ी समस्या है। पितृदोष के बारे में मार्कंडेय पुराण में विस्तार से बताया गया है। जिस व्यक्ति को पितृदोष लग जाता है उसके जीवन की प्रगति और उन्नति रुक जाती है। वहीं यदि पितरों की आपके ऊपर कृपा हो जाती है तो असंभव कार्य भी संभव हो जाते हैं। इसके अलावा अगर परिवार में कोई बीमार रहता है, सदा ही बीमारी बनी रहती है, कोई सदस्य बीमार हो गया, कोई संतान बीमार हो गई या संतान नहीं हो रही है या आपसी विवाद, मनमुटाव, विवाह में देरी हो रही है, तो समझ जाएं ये सभी कारण पितृदोष के कारण हो रहे हैं। तो ऐसे में पितृदोष को दूर करने के लिए कुछ उपाय करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी माना गया है। पितृ हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्व रखते हैं, विशेष महत्व माना जाता है पितरों का। धार्मिक मान्यता ये भी है कि मृत्यु के बाद मृत व्यक्ति का श्राद्ध करना बेहद ज़रूरी होता है और अगर श्राद्ध ना किया जाए तो मरने वाले व्यक्ति की आत्मा को मुक्ति नहीं मिलती। पितृपक्ष के दौरान पितरों का श्राद्ध करने से वे प्रसन्न होते हैं और आत्मा को मुक्ति मिल जाती है, शांति मिल जाती है। परंतु अगर आप किसी भी वजह से श्राद्ध नहीं कर पाए हैं तो आज मैं ऐसे उपाय बताऊंगी जो पितृदोष से आपको मुक्त कर सकते हैं, आपके जीवन से इन समस्याओं का अंत हो सकता है और आप पितृदोषों से मुक्ति पा सकते हैं। पितृदोष ऐसी समस्या है जो जीवन में बहुत ज़्यादा परेशान करने का कार्य करती है। अगर किसी पर पितृदोष है तो ऐसे व्यक्ति को भारी से भारी कष्ट उठाने पड़ते हैं। ऐसे व्यक्ति का जीवन बिल्कुल बेरंग हो जाता है, उसे पता भी नहीं चलता कि ये समस्याएं उसे क्यों आ रही हैं, फिर भी वो पितृदोष से जूझता रहता है। बिना पता होते हुए भी वो पितृदोष के दंश को झेलता रहता है। तो आज मैं आपको पीपल के पेड़ के ऐसे उपाय बताऊंगी जो पितृदोषों को दूर करने में आपकी मदद कर सकते हैं। ऐसा व्यक्ति जो पितृदोष से पीड़ित है उसे पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाना चाहिए और जल में कच्चा दूध डालकर अगर वो अर्पित करता है तो ऐसे में उसको पितृदोषों से मुक्ति मिलती है। हर शाम पीपल के पेड़ पर आप सरसों का तेल का दीपक भी जला सकते हैं, इससे भी पितृ प्रसन्न होते हैं। और पीपल के पेड़ पर सुबह के समय में दूध और जल अर्पित करें तो ऐसे में भी पितृ आपसे बहुत प्रसन्न होते हैं। हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ का महत्व बहुत बड़ा है। मान्यता है कि पीपल के पेड़ में कई देवी देवताओं का वास माना जाता है। पीपल के पेड़ की जड़ में ब्रह्मा, तने में विष्णु और ऊपरी भाग में शिव का वास होता है। और कहते हैं साक्षात्कार पितृ हमारे विष्णु जी माने जाते हैं। तो इसलिए पितृदोषों से मुक्ति के लिए पीपल की पूजा करने का विधान बहुत बड़ा है। शनि दोषों से मुक्ति के लिए भी पीपल के पेड़ के उपाय किए जाते हैं और पितृदोषों से मुक्ति के लिए भी पीपल के पेड़ पर दिया जलाया जाता है और इसके साथ साथ उस पर जल चढ़ाया जाता है। शनि दोष के साथ साथ पितृदोष को शांत करने के लिए पूर्णिमा के दिन आपको ये उपाय करना है जो मैं अभी आपको बताऊंगी। ऐसे में पितृदोषों से तो मुक्ति मिलेगी ही, शनि दोषों से भी आपको साथ में मुक्ति मिलेगी। इसके लिए पीपल के एक पत्ते को आपने लेना है। पत्ता बिल्कुल साफ हो, टूटा कटा फटा पत्ता नहीं लेना है और गिरा हुआ पत्ता आप ले सकते हैं। पीपल के एक पत्ते को गंगा जल से साफ करके उस पर केसर से लक्ष्मी के बीज मंत्र श्रीम लिखकर पूर्णिमा के समय आप अपने पर्स में रख सकते हैं।
अगर पूर्णिमा के समय आप ऐसे नहीं कर सकते हैं तो ऐसा हर महीने के पहले शनिवार को आप कर सकते हैं, इससे भी आपको उतना ही लाभ प्राप्त होगा। अगला शनिवार जब आए तो पुराना पत्ता निकाल कर जल प्रवाह कर दें और उसके बाद नया पत्ता आप रख सकते हैं। इस प्रकार करने से शनि की कृपा मिलती है, लक्ष्मी कृपा मिलती है और पितृदोष शांत होते हैं। पितृदोष खत्म करने के लिए, समाप्त करने के लिए और शनि दोषों से छुटकारे के लिए शनिवार के दिन दूध में गुड़ मिलाकर पीपल के पेड़ की जड़ में डालें। इससे आप बहुत ज़्यादा अच्छा लाभ प्राप्त कर पाएंगे। और इसके साथ साथ ये मंत्र भी अगर आप उच्चारण कर पाएँ तो बहुत अच्छा है। शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का 27 बार जाप करने से शनि की भरपूर कृपा आपको मिलती है। और पीपल पर इस प्रकार पूजा करने से पितृदोषों का तो अंत हो जाता है। पीपल के पत्ते में बहुत शक्ति होती है, पीपल के पेड़ में बहुत शक्ति होती है। इसमें सभी देवी देवताओं का वास होने के कारण पीपल की पूजा का विधान बहुत बड़ा है। आप अपने कष्टों से मुक्ति पाने के लिए एक और बहुत अच्छा उपाय करके देख सकते हैं। इससे शनि दोषों में भी राहत मिलेगी और पीपल के पेड़ से किए गए ये उपाय आपके जीवन से समस्त बाधाओं को भी दूर करेंगे। मंगलवार के दिन या शनिवार के दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपने मंगलवार के दिन पीपल के पेड़ के 11 पत्ते लेने हैं। इन 11 पत्तों को आप गंगा जल से शुद्ध कर लें। इसके बाद पीपल के पत्तों पर केसर से आपने श्री राम लिखना है। सभी 11 पत्तों पर श्री राम लिखें और इसके बाद इनकी एक माला तैयार कर लें। अब इसके बाद इस माला को आप हनुमान मंदिर में ले जाएं और पीपल के पत्ते की ये माला आप हनुमान जी को अर्पित कर दें, हनुमान जी को चढ़ा दें। ऐसा करने से हनुमान जी आपके सभी कष्टों को हर देंगे और इसके साथ साथ शनि के समस्त दोष समाप्त हो जाएंगे। मंगल का मंगलकारी फल आपको प्राप्त होगा और जीवन से समस्त बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगी। इतना पवित्र ये उपाय है, इतना चमत्कारी और शक्तिशाली ये उपाय है। जिन लोगों ने भी इसको आजमाया है उनको लाभ अवश्य मिले हैं। ऐसा आप लगातार कई मंगलवार कर सकते हैं। आप शनिवार के दिन अगर आप इसको प्रारंभ करते हैं तो कम से कम आप 9 शनिवार इस उपाय को दोहराएं और अपनी इच्छा भी बोल सकते हैं। शनि के दोष तो दूर होंगे ही, आपकी इच्छाओं की पूर्ति भी अवश्य होगी। 9 शनिवार पीपल का ये उपाय करने के बाद आप देखेंगे कि आपको कितना लाभ प्राप्त हुआ है और आपके जीवन से समस्त समस्याओं का अंत कितना जल्दी होता है। बहुत सी समस्याएं ऐसी हैं जिनका हम हल ढूंढते ढूंढते बहुत कुछ करते हैं, पर कई समस्याओं का हल हमें मिलता ही नहीं। तो ये उपाय आजमा कर आप ज़रूर देखिए, आपको ज़रूर उनसे राहत मिलेगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।